हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel UK Wala Bhaie में। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को मैं एक कमाल की trick बताने वाला हूं। तो फ्रेंड होता है क्या है कि फ्रेंड जब हमें कोई हमारी फ्रेंड या फिर हमारा कोई दोस्त या हमारी कोई गर्लफ्रेंड हमें WhatsApp पे मैसेज करते हैं तो फ्रेंड वो हमारे सीन करने से पहले ही कभी क्या करते थे, डिलीट कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमें पता नहीं चल पाता उसने वो मैसेज में क्या लिखा था या फिर कोई फ़ोटोज भेजी थी या क्या भेजा था, हम समझ नहीं पाते, वो मैसेज डिलीट हो जाता है और जब हम चेक करते हैं तो वहाँ पर Delete message लिखा आता है। तो हम कभी टेंशन में पड़ जाते हैं यार कि ये लिखा क्यों था और डिलीट क्यों कर दिया। लेकिन अब ऐसी कोई भी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है फ्रेंड, क्योंकि अब आपको मैं एक ऐसी कमाल की trick बताऊंगा जिसके द्वारा आपको कोई भी बंदा मैसेज करता है या आपकी गर्लफ्रेंड मैसेज करती है उसके बाद उसे डिलीट कर देता है तो फ्रेंड आपको तुरंत पता चल जाएगा कि उसने ये फ़ोटो भेजी थी या फिर ये मैसेज लिख के भेजा था और ये क्यों डिलीट कर दिया, या आप बोल सकते हैं कि आपने मैसेज लिखा था और ये क्यों डिलीट कर दिया। आपको तुरंत हमें फ्रेंड हर मैसेज जो है, कोई भी Delete message हमें कोई भी मैसेज करता है उसके बाद डिलीट करता है तो हमें तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगी एंड हम वो सब मैसेज पढ़ सकते हैं जो कोई भी डिलीट कर देगा भेजने के बाद, चाहे वो मैसेज एक हफ्ते पहले के हो या ये एक मंथ पहले के हो, फ्रेंड आपको तुरंत पता चल जाएगा, आप तुरंत वो मैसेज को पढ़ सकते हो और साथ में स्क्रीनशॉट लेके फ्रेंड आप उसे भी भेज सकते हो कि आपने मैसेज लिखा था और ये मैसेज क्यों डिलीट कर दिया। तो फ्रेंड ये कमाल की trick क्या है और ये मैसेज आपने कैसे पढ़ने हैं, ये सब आप कैसे होगा जानने के लिए बस आपने क्या करना है, इस वीडियो को पूरी देखना है। तो चलो ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, हम सीधे वीडियो को क्या करते हैं स्टार्ट करते हैं।
To Dosto अगर आप मेरे चैनल पे नए आए तो चैनल को यूँ सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि उससे क्या होगा कि कोई भी मैं नई technical वीडियो लाऊं तो उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो अपने भाई के चैनल को।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि आपने इसी प्रकार की technical वीडियो देखनी है या कोई New application से Reletiv video देखनी है तो आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं। ऊपर आई बटन में मैंने जो है कुछ खास वीडियो की प्लेलिस्ट दे दिया, आप वहां जाके भी देख सकते हैं। और हाँ फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को स्किप करोगे तो वीडियो में जो आपको मैं बता रहा हूँ आप वो बिल्कुल भी नहीं समझ पाओगे। तो वीडियो को क्या करना है, आपने पूरी देखना है और वीडियो को कहीं पे भी क्या करना है, आपने स्किप नहीं करना है। तो चलो फ्रेंड, आपका भी ज़्यादा टाइम नहीं लेते हम सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो में जो टॉपिक बता रहे हैं वो आपको स्टेप बाय स्टेप समझा लेते हैं। तो फ्रेंड अब सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, या फिर आप इसे प्ले स्टोर में जाके भी यहाँ से सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को एक बार देख लीजिए आप, W A M R Wamr application जो इस ये एप्लीकेशन, आप इसे क्या करेंगे यहाँ से
प्ले स्टोर से आपने इसे डाउनलोड कर लेना है। तो फ्रेंड मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये रही एप्लीकेशन। फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं इस एप्लीकेशन को, ये एप्लीकेशन क्या कितनी काम की और इसे कितने लोगों ने अभी तक डाउनलोड किया आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं। लगभग 10 मिलियन लोगों ने अभी तक इस एप्लीकेशन को जो है अपने फ़ोन पे डाउनलोड करके रखा हुआ है, यानी कि 10 मिलियन लोग इस एप्लीकेशन का फ़ायदा उठा रहे हैं। यानी कि इस एप्लीकेशन कितनी कमाल की एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन से क्या-क्या फ़ायदे हैं आपको वो तो मैंने बता ही दिया है। तो फ्रेंड आप खुद सोच सकते हैं आपकी एप्लीकेशन कितनी कमाल की है। तो अब इस एप्लीकेशन में जो है डाउनलोड करने से कुछ नहीं होगा फ्रेंड, इसमें कुछ जो है सेटिंग है वो आपको करनी होगी। तो यहाँ से चलो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे जो मेन सेटिंग है उन्हें जो है हम यहाँ पे अलाउ कर देंगे, जैसे एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से जो है अब यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन देगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं आप किसके मैसेज जो है Delete message सीन करना चाहते हैं। यहाँ पे आपको इतने सारे ऑप्शन देगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड ये। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, उस एप्लीकेशन को यानी कि यहाँ से अलाउ कर देना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ से WhatsApp है मेरे फ़ोन में, तो आपने WhatsApp के मैसेज सीन करने हैं, यानी कि WhatsApp के Delete message आपको दोबारा दिखाई देंगे। वो सीन करने के लिए आपने क्या करना है, WhatsApp को यहाँ से अलाउ कर देना है, इसमें टिक मार्क कर देना है, टिक कर देना है आपने। उसके बाद और भी अगर आप Facebook या टेलीग्राम आप यूज करते हैं, मैसेंजर आप Instagram यूज करते हैं, आप किसी में भी अगर आपके कोई फ्रेंड गर्लफ्रेंड है तो आप वहाँ जाके इसमें यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्या कर देंगे, उसे सही का निशान कर देंगे, टिक कर देंगे। तो उसके बाद यहाँ से क्या कर देना है आपने, एक्सेप्ट करते जाना है, एक्सेप्ट ऐसे करते जाएं आप। उसके बाद यहाँ पे सेटअप पे आपको यहाँ पे मेन बात समझनी है। सेटअप आपको जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपने एक चीज़ कर लेना है, दोनों को आपने क्या कर देना है, इनेबल कर देना है। आप याद रखें यहाँ से मल्टी मीडिया फाइल से दिखाई देंगे आपने और नोटिफिकेशन रीडर दिखाई देंगे, तो आपने इन्हें यहाँ से इनेबल कर देना है दोनों को। तो फ्रेंड यहाँ पे अलाउ कर देंगे, एक इनेबल हो चुकी है और सेकंड वाले यहाँ पे आप क्या कर देंगे, इसे भी इनेबल कर देंगे यहाँ से। यहाँ से फ्रेंड सब अलाउ अलाउ का वो देगा, तो आप क्या कर दें, यहाँ से सबको अलाउ कर देंगे। जैसे कि मैंने अलाउ कर चुका हूँ, तो आप भी यहाँ से जितने भी ये आपको सर्विस दिखाई देंगे, ये सिस्टम लॉन्चर आप जितने भी यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, इनको सबने क्या कर देना है, आपने अलाउ कर देना है यहाँ से। तो यहाँ से अलाउ करने के बाद बैक आ जाएंगे। तो फ्रेंड जब आप यहाँ से बैक आ जाएंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको जितने भी जितने लोगों ने यहाँ पे स्टेटस लगा रखे हैं वो आपको यहाँ पे स्टेटस भी दिखाई देंगे। सारे स्टेटस जितनों ने स्टेटस डिलीट कर दिए जो है वो करने के बाद यहाँ पे वो स्टेटस भी आपको दिखाई देंगे, यहाँ से देख सकते हैं आप। अब यहाँ पे हम बात करते हैं जो हमारी मेन जो टॉपिक है उस पर बात करता हूँ मैं। यहाँ पे हमने जो क्या करना है, Delete message हमें नोटिफिकेशन कैसे आएगा या फिर Delete message को हम कैसे देख सकते हैं वो सब यहाँ पे आपको हम बताऊंगा। तो आपने क्या कर देना है, ऐसे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड अब मैं आपको बता दूँ, जैसे कि मैं मेरा ये वाला WhatsApp मैंने इसमें लिंक किया हुआ है, आप देख सकते हैं जिसमें मेरे फाइव मैसेज है।
तो यह रहा जैसे मेरा मैसेज फ्रेंड यहाँ पे। तो अब जैसे फ्रेंड ये रहा मेरा मैसेज, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला, और ये रहा जैसे मेरा आदर्श ब्रो वाली मेरी दूसरा नंबर है, मैंने ये जो मेरा नंबर है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा, ये नंबर रहा। तो यहाँ से मैं आपको मैसेज करके दिखाऊंगा और वहीं से डिलीट करके उस मैसेज को वहाँ पे दिखा दूंगा, क्योंकि लाइव प्रूफ सहित आपको दिखा दूंगा। तो मेरा डुअल WhatsApp रहा, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। सारी सेटिंग अलाउ करने के बाद आपको प्रूफ भी करवा दूंगा। ये रहा मेरा दूसरा वाला WhatsApp, ठीक है फ्रेंड। तो थोड़ा वेट कीजिए, चलो कोई बात नहीं, वेट करने का आपको ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से जैसे मैंने मैसेज किए हाई करके, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये रहे। जैसे मैंने यहाँ से कुछ मैसेज कर दिए हाई करके, यहाँ से मैंने इतने सा ये मैसेज कर दिए। सॉरी थोड़ा नेट ऑन नहीं है मेरा, आप यहाँ पे देख सकते हैं इतने मैंने यहाँ से मैसेज कर दिया। उसके बाद मैसेज करने के बाद फ्रेंड जैसे ये मैसेज यहाँ से सेंड हो गए तो फ्रेंड यहाँ से आप देख सकते हैं। अब मैं इन मैसेज को क्या कर दूंगा, ये मैसेज देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ से सारे भेज दिए और ये सेंड हो चुके हैं, आपको प्रूव करवा दूंगा फ्रेंड। यहाँ से मैसेज सेंड हो चुके हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं ये मैसेज यहाँ से सेंड हो चुके हैं। तो फ्रेंड अब इस मैसेज को क्या कर दूंगा मैं, यहाँ से डिलीट कर दूंगा। तो फ्रेंड यहाँ से मैंने ये मैसेज कर दिया डिलीट, ठीक है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने सारे मैसेज डिलीट कर दिए। अब ये मैसेज आपको मैं दिखाऊंगा वहाँ पे जाके कि फ्रेंड ये मैसेज यहाँ पे आ चुके हैं या नहीं आ चुके। जैसे किसी ने हमें मैसेज किया तो उसके बाद उसने मैसेज कर दिया यहाँ से डिलीट। तो फ्रेंड अब मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा, यहाँ पे थ्री मैसेज दिखा रहा है लेकिन ये डिलीट दिखाएगा। तो फ्रेंड एट मैसेज हो गए। तो अब यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ कि वो मैसेज मैंने वहाँ से डिलीट कर दिया। अब मैं आपको दिखा दूंगा फ्रेंड, यहाँ से ये एप्लीकेशन में आपने क्या करना है, चले जाना है। आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा आपके फ़ोन में, थोड़ी लेट हो सकती है लेकिन आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा कि ये मैसेज आ चुके हैं करके। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये रहे, यहाँ पे आदर्श ब्रो दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो मेरे शायद एक ही मैसेज वहाँ से सेंड हुआ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं, बाकी मैंने जल्दीबाजी में ही वो सब वो हो गए, सेंड ही नहीं हुआ, पहला एक ही मैसेज शायद सेंड हुआ। तो फ्रेंड अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये मैसेज यहाँ पे आ चुका है, जबकि मैंने वहाँ से आपके सामने लाइव प्रूफ शायद सारे मैसेज जो है आपके सामने जो है वहाँ से कट कर दिए थे, यानी कि वहाँ से सारे मैसेज मैंने क्या कर दिए थे, डिलीट कर दिए थे। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे सारे मैसेज जो है दिखाई देंगे। ऐसे ही फ्रेंड इसकी जो है इनकी dp तो नहीं दिखाई देगी आपको, मैं बता दूं, आप सोच रहे होंगे dp यूपी क्यों नहीं दिखाई दे रहे, यहाँ से मैसेज भी आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन जितने भी यहाँ पे और मैसेज नहीं आएंगे, जो मैसेज वहाँ से जो है मैं आपको बता दूँ, जो मैसेज वहाँ से सेंड होंगे उसके बाद उन मैसेज को डिलीट कर दिया जाएगा फ्रेंड, वो मैसेज ही यहाँ पे शो करेंगे और यहाँ पे कोई अनदर मैसेज शो नहीं करेंगे। जैसे मैंने वहाँ से वो मैसेज आपको जो है वहाँ पे मैंने सेंड किए थे, आपके सामने मैंने सेंड किए थे, उसके बाद मैंने उन मैसेज को क्या कर दिया था, डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद आपने खुद देखा फ्रेंड वहाँ पे वो मैसेज मैंने जब डिलीट किए तो फ्रेंड आप देख सकते थे मैंने खुद उन मैसेज को वहाँ से डिलीट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे वो मैसेज सारे शो हो चुके थे, यानी कि वहाँ पे वो मैसेज Delete message दिखाता है और वहाँ पे जो मैंने एप्लीकेशन बताई है वहाँ पे वो सारे मैसेज आपको मिल जाएंगे, यानी कि दिखाई देंगे कि उन्होंने ये मैसेज पहले आपको सेंड किए थे, उसके बाद ये मैसेज को क्या कर दिया था, डिलीट कर दिया था। To Dosto मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको समझा दिया, उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। To Dosto उम्मीद करता हूँ यार कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। To Dosto अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आपने क्या कर देना है, इस वीडियो को लाइक कर देना है एंड कमेंट करके बताना है कि वीडियो कैसी लगी। और इस वीडियो को फ्रेंड जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ एंड अपने सभी फैमिली फ्रेंड के साथ इस वीडियो को क्या कर देना है, आपने शेयर कर देना है। तो फ्रेंड तब तक के लिए अलविदा फ्रेंड, मिलते हैं अगली कोई न्यू technical वीडियो लेके। Thank you so much.